कई बार ऐसा होता है लहसुन प्याज के बिना ही हमें सब्जी बनाना पड़ता है, क्योंकि जब पूजा फेस्टिवल या नवरात्रि हो तो वहाँ लहसुन प्याज के बिना ही उस दिन खाना बनता है हमारे घर में या जो भी हिंदू परिवार है उनके घर में। तो किस तरह से बनाएं लहसुन प्याज के बिना सब्जी, तो चलिए देखते हैं। मैंने यहाँ पर बनाया आलू सोयाबीन की सब्जी। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिए, पसंद आए तो लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा, साथ में ही सब्सक्राइब। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का रेसिपी। मैंने यहाँ पर 400 ग्राम आलू लिया है। आलू छोटे साइज लिया है मैंने, आप चाहे तो बड़े साइज भी ले सकते हैं आलू। तो आलू को सबसे पहले धो लेना है हमें और कुकर में रख लेंगे दो सीटी लगाने के लिए। आलू ओवरकुक बिल्कुल भी नहीं करना है, दो सीटी में आलू अच्छे से सीज जाएंगे। ये देखिए आलू सीज गए हैं। तो आलू को ठंडा करने के बाद ये देखिए मैं छील लूँगी और एक प्लेट में रख लेंगे सारे आलू छील के। सोयाबीन को 10 से 15 मिनट के लिए भिगो के रख दिया था और 2 से 3 बार अच्छे से धो लिया है सोयाबीन को कि जो बबल्स बनता है वो ना बने, अच्छे से साफ पानी में धो लेना है। और यहाँ मैंने मैग्नेट करने के लिए आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच हल्दी दिया है। अच्छे से मिक्स कर देंगे और चलिए फ्राई कर लेते हैं सोयाबीन को। तो मैंने यहाँ पर एक फ्राई पैन लिया है, आप चाहे तो कढ़ाई ले सकते हैं, लेकिन अगर फ्राई पैन है तो फ्राई पैन में सोयाबीन को फ्राई कीजिए, इससे अच्छा होता है और चिपकता भी बिल्कुल नहीं। तो मैंने यहाँ पर सरसों का तेल ऐड किया था। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे और गैस मीडियम कर देंगे। और जो सोयाबीन है दे दिया है। अब पाँच से दस मिनट तक सोयाबीन को लो टू मीडियम गैस पे अच्छे से फ्राई कर लेना है। ये देखिए सोयाबीन फ्राई हो गया है, बहुत ही अच्छे से करारा। अब मैं दूसरी कढ़ाई चढ़ाऊंगी मसाला बनाने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मसाला बनाना। तो मैंने यहाँ पर सरसों का तेल फिर से ऐड किया है, आप चाहे तो रिफाइंड ले सकते हैं। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे और गैस धीमी कर देंगे। यहाँ दिया है मैंने बड़े चम्मच में एक चम्मच पाँच फोरन, जो पाँच मसाला का मिश्रण है वो दे दिया है। आधा चम्मच हींग दिया है, दो तेज़पत्ता, तीन सूखा मिर्च। फ्यू सेकेंड फ्राई करने के बाद दो हरी मिर्च को बीच में से चिरा लगा के रखा है, दे दिया है। एक टुकड़ा अदरक को कद्दूकस किया है, दे दिया है। एक बड़े साइज टमाटर को बारीक बारीक काट रखा है, दे दिया है। अब अच्छे से मिक्स करेंगे और दो मिनट तक लो फ्लेम गैस पे हमें पकाना है। मसाला बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, टमाटर देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब मैं दे दूंगी एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक ऐड किया है। नमक आप स्वाद अनुसार रखें जितना आपको देना है। अच्छे से करछी से मिक्स कर देंगे और गैस का फ्लेम कम रखेंगे। कम गैस पे एक से डेढ़ मिनट तक हमें मसाला को अच्छे से भूनना है। ये देखिए मसाला अच्छे से हो चुका है और ऑयल भी रिलीज़ होने लगा है। जो सीजा हुआ आलू था मैंने दे दिया है। अब आलू को अच्छे से हमें पकाना है। तो साथ ही साथ मैं आलू को तोड़ती जाऊंगी ताकि जो मसाला है अच्छे से आलू के अंदर जाए। आप चाहे तो इसी तरह से रख सकते हैं।
अब आलू को हमें दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम गैस पे पकाना है। ये देखिए मसाला और आलू अच्छे से हो चुका है। अब मैं दही ऐड करूँगी। दही हमें बिल्कुल फ्रेश लेना है, खट्टी बिल्कुल भी नहीं लेना है, तो सारा सब्जी का टेस्ट बिगड़ जाएगा और खट्टा खट्टापन आएगा। आप चाहे तो दही को स्किप कर सकते हैं, नहीं देना है तो आप टमाटर ही दीजिए। थोड़ा सा आप आमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं अगर दही नहीं देना है तो आपको। ये देखिए अच्छे से करछी से मिक्स कर दिया है और हमें दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम गैस पे पकाना है। दही पकने में ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है, दो से तीन मिनट तक घी रिलीज़ कर देगा। देख सकते हैं आप अच्छे से घी रिलीज़ होने लगा है दही से। ये मैंने यहाँ पर दिया है एक पैकेट मैगी मसाला, छोटा वाला पैकेट है। ये आपको चम्मच से अगर मापना है तो एक चम्मच देना है। थोड़ा कसूरी मेथी दिया है, बहुत ज़्यादा कसूरी मेथी बिल्कुल भी ऐड मत कीजिएगा तो सब्जी कड़वा हो जाएगा। हमें बस ज़रा सा देना है। अब अच्छे से करछी से मिक्स करेंगे और एक मिनट पकाएंगे। आलू का जो मसाला है बहुत ही अच्छे से हो चुका है। सोयाबीन ऐड कर देंगे और अच्छे से करछी से मिक्स कर देंगे। ये देखिए सोयाबीन ऑलरेडी फ्राई हो चुका है तो हमें फ्राई नहीं करना है। अब पानी ऐड कर देंगे। ये देखिए पानी मैंने इतना ही दिया है, थोड़ा ग्रेवी टाइप बनेगा सब्जी। अगर आपको थोड़ा सूखा सूखा बनाना है तो आप पानी की क्वांटिटी थोड़ा कम रख सकते हैं। पानी देने के बाद अच्छे से करछी से मिक्स कर देंगे। चार से पाँच मिनट तक तेज गैस पे अच्छे से उबाल आने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए उबाल आ चुका है। अब मैंने घी ऐड किया है दो चम्मच और आधा चम्मच गरम मसाला। अच्छे से करछी से मिक्स कर देंगे और एक से डेढ़ मिनट तक और थोड़ी देर पकने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए आलू सोयाबीन की सब्जी बन चुका है। अब मैंने गैस ऑफ कर दिया और ऊपर से दे दिया थोड़ा धनिया का पत्ता। Thank you so much for watching my video.